हेलो एव्रिवान वेल्कम टु दे चैनल गूट सुक्सेस जैसा कि पहले वीडियो में हम बात कर चुके हैं स्पेशल एजुकेटर की पोस्ट में के लिए हैं हरियाना में कुल 297 में और 297 टोटल पोस्ट है 205 912 क्लास के लिए है और 92 पोस्ट 1st to 8th क्लास के लिए है लास्ट उसके अलावा अगर हम बात करें स्लेक्शन किस तरीके से होगा और सेलरी कितनी है तो सेलरी है 20 से 25 जार यानि कि 1st to 8 पर आपका स्लेक्शन होता है डीएड या जेविटी बेस पर तो 20 जार पर मन्त है और अगर आपका 9-12 लेक्टर पोस्ट पर होता है तो 25,000 पर मन्त है आ 50 questions, 2 video submission, 100 marks के रहेंगे ठीक है ये देखे जनरल subject aptitude, 10 questions रहेंगे 15 marks के इसमें जो आपका है हिंदी-English social science, इन subjects के नोलिज होनी चाहिए 1 marks, ठीक है, 2 marks और 15 marks इस तरीके से देख सकते हैं, 2 questions होंगे 5-5 number के, एक question होगा 5 number के, यानि की हिंदी-English social science उसके बाद politics से related कुछ questions होंगे, उसके बाद आपका inclusive education है, ठीक है, 20 questions होंगे 30 marks के fundamental यह सब है, इसमें आप देख सकते हैं, उसके बाद professional competence and communication है, यानि की home environment, social environment, parent involvement, इन सब से questions होंगे एक वीडियो आपको बनागर भेचनी है, happily to teach a topic from the chosen subject, कोई भी subject आपको choose करके वीडियो बनानी है, किस तरीके से आप पढ़ा पाएं या इस तरीके से, एक वीडियो है 15 number की, दूसरी वीडियो भी है आपकी 10 number की, generic topic related to the field of education, जो आपका field है education का उससे related होना चाहिए, ठीक है, यह तो बात रही exam की, उसके बाद selection की साधार पर होगा, यहाँ पर academic qualification के marks लगेंगे, 10th maximum 10 marks होगे, वो आपका percentage, जितना percent 10th में marks आई है, उसके बेस पर आपके यहाँ पर percentage के according, वेटेज दिया जाएगा, 10th plus 2 का 10th है, graduation के 10 marks है, उसके बाद है B.E.E.D. Special Education, B.E.D. General, जो भी किया है, आपने, यह जो इन सब में से, जो भी चीज़े है, 10 marks होगे है, M.E.D. अगर आपके special education है, तो 5 marks है, यहाँ पर profit रहेगा, M.Phil की है, तो 2 marks, PhD है, तो 3 marks, यानि की total academic 50 marks of return 50, इस तरीके से आपके total 100 में से merit नुकले की, 50 आपका academic रहेगा, 50 आपका return test और जो व benefits आएगी, merit निकलेगी, ठीक है, तो यह आज की update थी, thank you so much, बाकी updates के लिए, जैनको subscribe करें, बेल आइकन को फ्रेंस करें, गुग लग,